वेल्कम टू एनिमे रैंक्स और आज मैं एक्स्प्लेंग करूँगा बाकी सीजन 2 2020 अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं की हुआ तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को आल पर करना ना बुलेगा साथ इसा मैंने एक अपना सेकंड चैनल भी बनाया जिसका नाम मूवी रैंक्स है जो कि हमारे एक बैक अप चैनल है सब्सक्राइब करेंगे तो हम अपने मूवी रैंक्स पर ही अपनी बाकी की वीडियो करेंगे और जहां तक हमारी पिछली वीडियो की बात है उसे हम मूवी मेरे सेकंड चैनल मुवी रैंक्स को जरूर सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू नौ इंजोई दिस वीडियो हमारी एपिसोड की शुरूरात में बॉलिवर अपनी जीत के बाद एरी में छोड़के जाने लगता जाते जाते वो यूजिरो हानमा से भी मिलता लेकिन उनके दर्म्यान में कोई बात जीत ना होती इसी तरह अगले सीन में दूसर मैस स्टार्ट होने को जार होता जो कि एक कायो जापान से होता जिसका नाम जैकू यूजर ओफ ककेंडो और उसका अपोनेट होता चानीज कायो चिन यूजर ओफ सेंगुकेंड मैच की शुरुआत में जैकू सबसे पहला वार करने के लिए आगे बढ़ता कि उसका वार लगने से पहले ही चिन उस पे एक जोड़दार हमला कर देता इसके बाद वो कहता है स्पिरिट और फिस्ट निए दो चीजों का स्पेशल मिक्स्टर इस्तमाल करते हैं अपने स्पिरिट को ही अपने जजबे को अपने फिस्ट से मिलाते ही हम और कंट्री से माशाल आठ में आगे हैं लेकिन इसके बावजूद भी ये काफी नहीं है यही वज़े से कभी कभार हमें फिजिकल स्ट्रेंग भी हरा देती है अलगे स्पिरिट और फिस्ट के इलावा भी एक और चीज़ को भी एड़ करते हैं वह है अर्थ, जजबा, पंच और जबीन संगुकेन इन चीजों का मिक्स्टर का इस्तमाल करते हैं जो सुनते ही जाकु कहने लगता चलो शुकर है क्योंके मैंने तु समझे था के एक ये स्टूपिड सा पंच है फिर से एक और बार चीन कहने लगता तुम जरूर काय हो, आउटसाइडर कंट्री वाले कायों जरूर होते हैं पर सिरफ नाम के ये कहते ही जिन उस पे तुरण से अपनी कोनी से वाल करता जबके दूसरी और एक बहुत गरम सीन चलना होता हमारे सामने होता यूजिरो हानमा और यूजिरो हानमा के सामने होता बाकी हानमा इसी तरह यूजिरो हानमा कहता है तुम काफी बदल गे हो दिखने से तो लगता है तुम यही पे मुझसे लड़ना चाहते हो इस पे बाकी हाँ ही कहता जिसके चलते ही युजिरान में जैसे ही बोने लगता तो तुरण से उसकी बात को काटते हुए बाकी बोलता वैसे तुम भी बढ़ता हो थोड़ा अजीब कर ले हो मैंने सब ज़से तो मुझे तो तुम पे तुरान से बाढ़ करोगे जैसे ही तुम मुझे देखोगे या फिर जैसे ही मैं लड़ाई का टॉपिक छेरूँगा पर ज़रा देखो तो सही तो मेरे सामने ही खरे हो जिसमें यूजे रहानमा ने बाकी को completely overpower कर दिया तो इस पर बाकी कहता है चार साल और दस महीने तुरान दी यूजे रहानमा एक और बाट फिर से कहने लगता तो कल कब अच्छा सिर्फ थोरा से ही strong हो गया अब मुझे आंके दिखा रहा है तो सुनने के बाद बाकी अपनी शर्ट होताने लगता उर्ता आते वोई कहता है क्या हुआ आखर इसमें बुरा ही क्या है क्या लो डैट काफी बाते हो गई अब लड़ते हैं या फिर तुम डर रहे हो इससे पहले दोने दूसरे पे वार करते लेकिन सीन शिफ्ट होता जिसमें जाकू अपने गुटनों पे होता अब सारे लोग आपस में बाते करे होते कि ये शिंजुकेन यूजर काफी strong है इसी तरह जाकू अपने कदमों पे खड़ा हो जाता और खरे होते ही क्याता है क्योंने तुम मुझे जोइन करो जापान में में 24,000 बेरिटिंस मेरा इंतजार करे हैं क्योंने तुम भी जापान आके मेरे साथ उनको ट्रेन करो जो सुनते ही अनॉंसर काफी हिरान होता लेकिन अनॉंसर की किसको पढ़वा है जिन अपना अगलो बार करने के लिए तियार होता जिन जाकू की बाते सुन सुनके उसका दमाग कहीं और पे चला जाता इसके चलते ही जाकू से पठक देता इसी तरह जाकू मजीद बोलता टॉर्नमेंट के आखर में मेरा इंतसार करना और अगर मैं जीत गया तो मैं तुम्हें अपने साथ लेके जाऊंगा यहीं जाकू उसके हाथ के जॉइंट्स को डिसलोकेट कर देता और मैच जीत जाता अब दोबारा से एक और बार सीन शिफ्ट होता यूजी रहानमा पे और बाकी पे बाकी कहने लगता यह ग्रैन राइटार टॉर्नमेंट हमारे अगे कोई वैल्यू नहीं रखता माफ करना मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिता तुम जाके देख सकते हो लेकिन यूजी रहानमा कहता है बाकी थोड़ा रिलैक्स करो तुमारी तो टांगे भी काम पड़ी है यसी बाकी नीचे देखने लगता है तो इसी मौकी का फाइदा उठाते हुए यूजी रहानमा उसे मूल से पकरते हुए दिवार से पठक देता यूजी रहानमा कहने लगता कि तुम्हें सही में रखता है तो मुझे नीचा दिखा सकते हो तो मेरे आगे कुछ नहीं हो तुमने क्या बस थर्ट रेट मार्शाल आट को हरा दिया बस तुम तो हवा में उनने लगे इसके तुमने यूजी रहानमा चलाते हुए कहता अब दफा हो जो यहां से यूजी रहानमा दिवार तोरते हुए उसे दूसी तरफ फैंगता बाकी दिले दिल में कहने लगता साला को जादे ही स्ट्रोंग है जब बाकी दुबारा से वहां पे जाता है वो आते ही कहता है मास्टर रेट्सू मुझे अभी भी खबर में लिया कि सर्जिरी कम्प्लीट नहीं हुई लेकिन बाकी अभी जिन्दा रह सकता है जो सुनके रायो रेट्सू कहता है जबर्दस खबर है यो रेट्सू से पसीना नीचे टा पकरा होता इसे स्टेंस ट्रेंडिंग कहते है जिस पर रायो रेट्सू कहता है पच्छे सालों के इस बात को सबसे पहले जो भी मैंने ट्रेंग चुरू की थी तो मास्टर रेट्सू के बारे में भी बहुत कुछ सुनने को मिलता है रायो रेट्सू को चैनिस का सबसे स्किल मार्शल आर्टस समझे जाता है। कायो सन ने कुछ रिंग्स पैनी होती और उसी अपने हाथ के प्रेशर से ही तोड़ देता। वो कहता जब से मैं काय हूँ मैंने इन रिंग्स को पैनी रखा है। इनी हाथों का इस्तमाल करके मैं तुम्हें मारता जाओंगा जड़ तक तुम माफिया नहीं मागोगे। लेकिन इसके तुरांद ही रायो रेट्सू इसके हाथ में ही अपना हाथ डालता। हाथ डालते ही रायो रेट्सू दुनिया का सबसे बेतर गैंग्स्टर का जिकर करने लगता। उसे कहता जपान में कारोहनयामा इसकी क्रेप इतनी जादा मस्भूत है। वो स्टैक टैक ऑफ कार्ट से तुरुफर सिरफ अपनी दो उंगले का इस्तामाल करके जंग भी अलादा कर सकता है। कर कारोहनयामा तो कारोहनयामा है और तुमारी स्थेन तो उसकी करीब तक भी नहीं है। तो उसकी स्ट्रोंगेस्ट वैपन को ही हरा देता। वे एक और बार बारी पने से पहले रट्सू कहता है उन्हें सीकिंग टैटस से हार मालो और दोबारा से स्टैंस की ट्रेनिक से शुरू करो। उसके चलते ही रट्सू से अपने हाज से चूता और बस जीत जाता। काकू मजीद बोलता फस्ट राउंड के सेवन मैच के बाद चाइनिस में सिर्फ और सिर्फ तुमी और मेज जीता हूँ। यह वज़े से कायो काकू तीने मनिस्टर्स के हाथों को काट देता। क्योंकि सारे की सारे कलती उनकी है इतने जादा वी कायोज है। जान खोल के सुन लो यह सी किंग का टाइटल। किसी भी एरे केरे बाइर के लोगों को मत दो। इन सब के बाद वो तो और नेर लोगों को बलाता। क्योंकि उनमें से एक उसका बेटा होता शिंसे। और उसका दोस रॉन। हम एक चानीज एलिट पाउर की टीम बनाएंगे। लेकिन इसी में एक बंदा कहता है तो मेरे मैच का क्या। इसमर काकू से सुला देता ये कहते हुए तुमें से एक वहाँ पे ना आए तो तुमारा मैच नहीं होगा। और उससे सुलाते ही उनकी टीम भी कंप्लीट हो जाती। ये बात रायो रेट्सू, ये जुराहनमा और सब को बताते था तो कि आम अलफाजों में जपान वर्सिस चैनीज होने जा रहा है और उसका नाम सुनते ये जुराहनमा समझ जाता शुलसे दे क्रेजी बीस्ट, शोबन रोन दे बैड मैं और रेट्सू भी काफी सीरियस होता इसके लिए इसी तरह ये जुराहनमा इस चैन्ज को अपसेट कर लेता जबकि दूसरी और राहर डेट्सू काकू से कहता है यहाँ पे सबसे फजूल हो अरिना में दोनों टीम आमने सामने खड़ी होती सारे सुरतियाल बता दी गई होती मिनिस्टर्स की भी और्स वगएरा वगएरा जिसके बाद युजी राहनमा इसी मुके का फाइदा उठा उठाते हुए तो इस बाद युजी राहनमा काकू से बोलता एक और बाद सींग शिफ्र होता पांक के लोग आपस में मिटिंझ करे रहे होती यहाँ पर युजी राहनमा भी थोड़ा सिरियस है सीरियस को बढ़कर आरक तो वह जोए रहारमा कहता है आगे है कि हम चाइनीज लोगों को हलका ना ले पनी जीत को मुंके बनाने के लिए हर कोशिश करेंगे मैं जैसे वो बाकी से कहता तो मुझे जॉइन करो इस फाइट में कुछ सरूरी इंफर्मेशन एज 15 से 19 तर वो हर एक राइट आइट टरॉनमेंट जीता उसमें माफिया ने काफी पैसा लगाया और एक दूसरे के खिलाफ माफिया अंडर्ग्राउंड टरॉनमेंट हेल्थ करते थे इस टरॉनमेंट में प्रफेशनल मार्शल आइट भी होते थे जबके रॉन 25 यर्स तक अंडिफीटिट रहा था और राइट आइट टरॉनमेंट के साथ 30 साल वो अंडिफीटिट रहा था और हो आपना दूसा वार करता तो अपनी पॉकेट से बायर निकालता यवर एक एपिसोड खतम हो जती वीडियो पसंदा आई तो लाइक, लाइक, लाइक करो अकर पहले से नहीं किया तो सब्स्क्राइब करो साथे साथ मूवी रेक्स को भी सब्सक्राइब करो अरे कर दो ना